Hello everyone, welcome to Easy Engineering Classes. आज के वीडियो लेक्चर में भी हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं और इस टॉपिक का नाम है Electronic Data Interchange, जिसको E D I भी बोलते हैं। So again like previous topics, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स के अंदर इसके ऊपर क्वेश्चन होता ही है। तो आइए शुरू करते हैं लेक्चर। E D I देखो है क्या? It is a process of communication of business information और business documents in a standardized electronic form. मतलब कि आप अपने बिजनेस के डॉक्यूमेंट्स को एक ऑर्गेनाइजेशन से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के बीच में इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो सपोज करो हमारे पास एक ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पे organization A, and we have another organization, let us say organization B. तो पहले कैसे काम होता था जब हम E D I का यूज़ नहीं करते थे, तो यहाँ से कोई परचेज ऑर्डर जनरेट हुआ, ठीक है, सो कोई परचेज ऑर्डर जनरेट होता था यहाँ पे, then उस परचेज ऑर्डर को भेजा जाता था एक मेल ऑफिस के पास, जैसे कि पोस्ट ऑफिस हो गया या फिर कोई कोरियर सर्विस हो गई। यहाँ से वो अपनी प्रोसेसिंग करते थे, इनवॉइस जनरेट होता था और फाइनली यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन बी को डॉक्यूमेंट मिलता था। Then document B अपने सिस्टम के अंदर उसको एंट्री करता था। So entry into the internal system. अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी, यहाँ पे प्रॉब्लम थी कि जो पेपर की फॉर्म में ऑर्डर गया है उसके लॉस्ट होने की, उसके खो जाने की जो पॉसिबिलिटी थी, प्रोबेबिलिटी थी, वो बहुत ज़्यादा होती थी। तो ये वाला जो पार्ट था कि यहाँ से लेके यहाँ तक, ये वाला पार्ट बहुत ज़्यादा वनरेबल था, वनरेबल ऑफ पेपर लॉस्ट। एक तो वनरेबिलिटी थी और सेकंड जो पॉइंट था यहाँ पे जिससे कि ट्रेडिशनल वे में हम बिजनेस करना प्रेफर नहीं करते, वो था लॉट ऑफ टाइम। पेपर को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए बहुत टाइम जाता है। अब इन दोनों का सॉल्यूशन क्या निकला? इन दोनों का सॉल्यूशन निकला दैट जो परचेज ऑर्डर है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में सीधा ऑर्गेनाइजेशन बी को दे दिया जाए। So in this the electronic documents are transferred.
अब देखो इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट्स ट्रांसफ़र की जब बात आती है तो इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट ट्रांसफ़र होते कैसे हैं एक्चुअली? होता क्या है कि let us से एक ऑर्गेनाइजेशन है ऑर्गेनाइजेशन ए और ये है ऑर्गेनाइजेशन बी। इसका अपना एक ऑर्डर सॉफ्टवेयर है और इसका एक ऑर्डर सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ से क्या होता है, ऑर्डर जनरेट करते हैं, एक्स एम एल का एक डॉक्यूमेंट जनरेट होता है और वो एक्स एम एल का डॉक्यूमेंट डायरेक्टली इस ऑर्डर के पास जाता है, इस ऑर्डर के सॉफ्टवेयर में जाता है और ऑर्गेनाइजेशन बी के अंदर एक ऑर्डर में एंट्री क्रिएट हो जाती है। नाउ एक बार एंट्री क्रिएट हो गई, उसके बाद क्या करना है, सिर्फ आपको उस ऑर्डर को प्रोसेस करना है, उस ऑर्डर को डिलीवर करना है। तो इसमें जो टाइम है वो बहुत कम लगता है और जो आपका लॉस होने का सिनारियो था कि पेपर लॉस हो गया वो कम हो जाता है। So this is electronic data interchange. So मोटा मोटा अगर हम कहें तो एक्स एम एल की मदद से इलेक्ट्रॉनिक डेटास को इंटरचेंज करते हैं। And one more one more benefit is X M L जो होती है एक तो बहुत जल्दी ट्रांसफ़र होती है over the internet, then in this we can incorporate security features also. So E D I की अगर हम डेफिनेशन बोलें अब, so it is an electronic way of transferring business documents in an organization. ठीक है, अब ये edi हेल्प किस किस में करता है? दो चीज़ों में हेल्प करता है बेसिकली। पहला तो है reduction in transaction cost and second is better relationship between trading partners. तो कॉस्ट को कम करता है और दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में रिलेशनशिप भी बेटर होता है, क्योंकि सब कुछ ट्रांसपेरेंट हो रहा है, सब कुछ इलेक्ट्रॉनिकली हो रहा है, तो मतलब इसमें डिस्प्यूट होने के जो चांसेस होते हैं वो बहुत कम होते हैं। चलो अब बात करते हैं edi के Layered Architecture के बारे में। सो बेसिकली चार लेयर्स होती हैं। एप्लीकेशन लेयर जिसको हम बोलते हैं इसमें सिमेंटिक लेयर, then एक है ट्रांसलेशन लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर जिसको बोलते हैं packing layer, and then physical और नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर लेयर। तो मैं एक बार इस डायग्राम को ड्रॉ कर लेता हूँ और उसका देखिए लेयर्स को हम स्टडी करते हैं। तो ये चार बेसिकल बेसिक लेयर्स हैं edi की। अब इसमें मैं आपको edi की लेयर्स के जो जो यहाँ पे काम होते हैं वो सब भी मेंशन कर देता हूँ ताकि आप एक ही डायग्राम की मदद से अगर क्वेश्चन आता है तो उसको एक्सप्लेन कर सको। अब जो edi की सिमेंटिक लेयर है बेसिकली ये एप्लीकेशन लेयर होती है। तो जितनी भी एप्लीकेशन लेवल की सर्विसेज होती हैं वो सब यहाँ पे रन करती हैं। So application level services.
अब एप्लीकेशन लेवल सर्विसेज का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है जितने भी आपके सॉफ्टवेयर रन कर रहे हैं, जैसे कि इनवॉइस जनरेट करने का सॉफ्टवेयर है, ऑर्डर को प्रोसेस करने का सॉफ्टवेयर है, या किसी कस्टमर को हैंडल करने का सॉफ्टवेयर है, किसी कस्टमर की रिक्वेस्ट को हैंडल करने का सॉफ्टवेयर है, तो वो सब पार्ट यहाँ पे रन होता है। So basically it specifies the software which is used. So application level services. Then standard layer. अब edi के डॉक्यूमेंट को ट्रांसफ़र करने से पहले, यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र करने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि जो डॉक्यूमेंट्स हैं they should be in E D I standard. ऐसा नहीं है कि आप किसी भी फॉर्म में भेज दो, ऐसे स्टैंडर्ड में होना चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन ए और ऑर्गेनाइजेशन बी दोनों इस डॉक्यूमेंट को ईजिली अंडरस्टैंड कर सकें, इसको रीड कर सकें। तो वो वाला जो स्टैंडर्ड्स हैं वो ये लेयर बताती है। तो दो कॉमन स्टैंडर्ड्स होते हैं, एक है E D I fact, E D I fact business form standards, और दूसरा है A N S I business form standards. ठीक है, सो जितने भी स्टैंडर्ड्स हैं जिसको यूज़ करके हम डेटा को इंटरचेंज कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, वो दोनों हम यहाँ पे इस लेयर के ऊपर डिफाइन करते हैं। इसके बाद आता है ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर का मतलब है कैसे आप भेजोगे डेटा को, किस तरीके से भेजोगे आप डेटा को, वो सब यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं, जैसे कि एक है ईमेल के थ्रू आप भेज सकते हो, तो इसमें यूज़ होता है हमारा एक्स फोर थ्री फाइव, हम माइम को भी यूज़ करते हैं इसके लिए। Then इसके आप आप पॉइंट टू पॉइंट भेज सकते हो डेटा को। पॉइंट टू पॉइंट का मतलब है किसी दूसरे के डेटाबेस के अंदर सीधी एंट्री कर देना। उसके लिए हम एफ टी पी या टेलनेट का यूज़ करते हैं। Then we can use world wide web, यानी कि एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का पोर्टल है, आप वहाँ पे डायरेक्टली उससे कम्युनिकेट कर रहे हो, और इसके लिए H T T P protocol का यूज़ किया जाता है। ठीक है, then the finally is physical layer. Physical layer simply आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को डिफाइन करती है जिसके ऊपर डेटा का ट्रांसमिट हो रहा है। तो उसके लिए हम देख सकते हैं इसमें हो सकता है इंटरनेट होता है, नेटवर्किंग होती है, then dial up lines हैं, ब्रॉडबैंड हैं, तो वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर फिजिकल लेयर के अंदर कवर होता है। तो ये edi का एक Layered Architecture है जिसमें हम चार लेयर्स की बात करते हैं, semantic, standard, transport and physical layer.
Now we will see how an information flow in E D I. So ये बेसिकली शो कर रहा है कि कैसे एक ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन आपस में कम्युनिकेट करती हैं। और ऐसा नहीं है कि edi दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच का ही कम्युनिकेशन है, विद इन ऑर्गेनाइजेशन भी हम edi की मदद से ही कम्युनिकेट करते हैं। तो सपोज करो एक बायर ने परचेस रिक्वेस्ट की, परचेस रिक्वेस्ट जाएगी परचेस डिपार्टमेंट के पास। इसके बाद क्या होता है कि परचेस डिपार्टमेंट और edi आपस में कम्युनिकेशन करते हैं एंड जितनी भी फाइनेंस से रिलेटेड चीज़ें हैं कि पेमेंट डिटेल्स क्या होंगी वो सब फाइनेंस डिपार्टमेंट से edi इंटरचेंज करता है। तो पेमेंट डिटेल्स का जितना भी इंफॉर्मेशन फ्लो है वो फाइनेंस डिपार्टमेंट से होता है। ये एक सैम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए हो सकता है कि अलग अलग हो ये, ठीक है। सो उसके बाद एक बार जब edi ने एक ऑर्डर जनरेट कर दिया, परचेज ऑर्डर, तो वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के edi enable computer के पास चला जाता है। So this is purchase order delivery. और ये बाई वे मतलब टू वे कम्युनिकेशन होता है, दोनों एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। अब इस edi को परचेज ऑर्डर मिला, पेमेंट की डिटेल्स मिली, वो इस फाइनेंस डिपार्टमेंट से कम्युनिकेट करेगा, जितने भी बिलिंग से रिलेटेड डिटेल्स होंगी, ठीक है। Then the purchase order goes to the sales department and the manufacturing department. एक बार आपका प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो गया और शिपिंग डिपार्टमेंट के पास जाएगा, शिपिंग डिपार्टमेंट से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के रिसीविंग डिपार्टमेंट के पास, then receiving department से edi इनेबल कंप्यूटर के पास कि हमारे पास प्रोडक्ट आ गया है। एंड एक बार प्रोडक्ट जाने के बाद वो यहाँ पे ऑटोमेटेड ऑर्डर कंफर्मेशन भेजता है। एक बार यहाँ पे एंट्री आ गई कि हमारा प्रोडक्ट रिसीव हो गया है, वो इन्वेंट्री और वेयर हाउसिंग से कम्युनिकेट करता है। तो इस तरह से पूरा इन्फॉर्मेशन फ्लो करता है किसी भी edi सिस्टम में। आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का एक प्रोसेस को स्टडी कर सकते हो और वो आप देख सकते हो कि जितना भी आपस में इंफॉर्मेशन फ्लो हो रहा है वो सब edi के थ्रू होता है। सो, अब देखते हैं कि edi की Applications क्या क्या हैं। एप्लीकेशन का मतलब होता है edi कहाँ कहाँ पे हम जनरली यूज़ करते हैं। तो सबसे पहला तो edi का रोल है वो है इंटरनेशनल ट्रेड्स के अंदर। So role of E D I in international trades. International trade का मतलब है कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री के बीच में जब बिजनेस हो रहा है तो वहाँ पे edi का बहुत ज़्यादा यूज़ है, ठीक है। सो इसका बेसिकली यूज़ में क्या फ़ायदा होता है, reduction in transaction expenditure, इसके बाद जो होता है क्विकर मूवमेंट होती है डॉक्यूमेंट्स की, क्विकर मूवमेंट। सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो रहा है तो जो आपका डेटा है, जो आपका इंफॉर्मेशन है, वो बहुत जल्दी मूव करता है। तो एक तो यूज़ होता है इंटरनेशनल ट्रेड में। Then second is inter bank electronic fund transfer. So inter bank E F T, ठीक है। सो इसका मतलब होता है कि एक बैंक अकाउंट, सपोज यहाँ पे कस्टमर का बैंक अकाउंट है और यहाँ पे है मर्चेंट का बैंक अकाउंट, तो डायरेक्टली इनके बीच में हम डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं with the help of E D I. तो जितना भी इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है वो सब किसकी मदद से करते हैं हम? E D I की मदद से। इसके ऊपर होता है health care E D I for और इंश्योरेंस E D I, कि हेल्थ केयर के अंदर, इंश्योरेंस के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूज़ है। सो, इसका मतलब क्या होता है कि सपोज़ किसी को हेल्थ केयर का रीइंबर्समेंट कराना है या इंश्योरेंस को उसको क्लेम करना है, तो पेपर वर्क की जगह हम directly on the internet on some portal हम अपना क्लेम कर सकते हैं। तो ऐसे जो क्लेम्स होते हैं वो बहुत जल्दी क्लियर होते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट वे में उनकी प्रोसेसिंग होती है। सो, इसमें आप लिख सकते हो क्विकर क्लेम्स अप्रूवल या quicker claim processing. Then finally E D I कहाँ पे यूज़ होता है? Manufacturing and retail. जो हमने देखा अभी पीछे कि किसी ऑर्गेनाइजेशन को अगर किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से कुछ मैन्युफैक्चर कराना है तो वहाँ पे हम E D I का यूज़ करते हैं। Next topic is E D I over the internet. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट इस पे क्वेश्चन होता है कि E D I over the internet का मतलब क्या होता है। तो इसको जनरली हम लिख सकते हैं इस तरह से that it is E D I I N T. तो ये ई डी I हो गया और इंटरनेट का I N T हो गया, ठीक है। अब E D I over the internet जो है वो बनाया गया था by working group of the I E T F organization, और आई ई टी एफ का मतलब होता है internet engineering task force. So internet engineering task force. अब देखो I E D I over the internet का मतलब है क्या, पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि इसका मतलब क्या है और किस लिए ये यूज़ होता है। अब अगर मैं बात करता हूँ पहले कि इंटरनेट पे नहीं कर रहे हैं हम डाटा को इंटरचेंज, तो क्या सिनेरियो था। तो उसके लिए क्या था कि ऑर्गेनाइजेशन ए और ऑर्गेनाइजेशन बी इन दोनों के बीच में डेडिकेटेड केबल्स होती थी। So they have to lay down dedicated cables to connect their offices. So dedicated cable से ऑफिसेस कनेक्ट हो रहे हैं और इस केबल के ऊपर आपका डेटा इंटरचेंज हो रहा है वाया edi. ठीक है, अब इसमें प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम थी that laying down dedicated cables is very costly, costly होता है। So it can be used only by the large scale companies. Large scale companies जिसके पास पैसा है, जिसके पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है कि वो अपनी खुद की डेडिकेटेड केबल्स लगा सके, वही इसको यूज़ कर पा रहे थे। तो इसलिए क्या हुआ कि ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ओवर the internet इनको फैसिलिटी प्रोवाइड करेंगे कि ओवर the internet दो ऑर्गेनाइजेशंस अपना डेटा को इंटरचेंज कर लें। तो अब डेडिकेटेड केबल्स की जगह क्या आ गया, इंटरनेट। और इसको करने के लिए क्या था कि यहाँ पे आपका edi सॉफ्टवेयर होता है, सेम edi सॉफ्टवेयर होता है, डेटा आता है यहाँ पे edi फॉर्मेट में कन्वर्ट होता है, इंटरनेट के पास जाता है, इंटरनेट से अगेन यहाँ पे मिलता है, edi फॉर्मेट से ऐसे फॉर्मेट में कन्वर्ट होता है कि ये वाली ऑर्गेनाइजेशन उसको रीड कर पाए। तो इस तरह से डेटा का इंटरचेंज होने लगा। और बेसिकली जो इंटरचेंज होता है that is done with the help of X M L formats. अब इसको यूज़ करने का फ़ायदा क्या हुआ, देखो इंटरनेट को यूज़ करने का फ़ायदा क्या हुआ, it is very cheap. अब खुद की केबल्स नहीं लगानी है, डायरेक्टली जो बना हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर है इंटरनेट का उसको यूज़ करना है। तो जितनी भी स्मॉल स्केल या मिड स्केल कंपनीज थी वो भी अब edi को यूज़ करने लगी। So that is the benefit of E D I over the internet. अब कुछ और बेनिफिट जो E D I over the internet हैं, सबसे पहला तो होता है security. It is very secure. आप इसके अंदर ऑथेंटिकेशन, नॉन रेपुडिएशन, इंटीग्रिटी सारे फीचर्स को इंटीग्रेट कर सकते हो by some encryption, digital signatures. Second is increased reliability. अब इंक्रीज रिलायबिलिटी का मतलब क्या है कि कुछ ऐसे सिक्योर प्रोटोकॉल्स हैं जो आपके प्रोडक्ट की डिलीवरी की या आपके इंफॉर्मेशन की डिलीवरी की गारंटी देते हैं, तो इससे रिलायबिलिटी इंक्रीज होती है। इसके बाद होता है लो कॉस्ट। लो कॉस्ट क्यों है? क्योंकि हम बना बनाया इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ कर रहे हैं, खुद का कोई इंफ्रास्ट्रक्चर हम डेवलप नहीं कर रहे हैं। Then Highly accessible. अब एक्सेसिबिलिटी क्यों बढ़ गई कि हम किसी के साथ भी ट्रेड कर सकते हैं जो इंटरनेट को यूज़ कर रहा है। ऐसा नहीं है कि ऑर्गेनाइजेशन ए ऑर्गेनाइजेशन बी से ही करेगी क्योंकि उनके बीच में केबल है। आप किसी से भी कर सकते हो जो इंटरनेट का यूज़ कर रहा है। इसके बाद है यहाँ पे ग्लोबलाइजेशन। तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब भी हाईली एक्सेसिबल से ही आता है कि आप एक ही सिटी नहीं, एक ही कंट्री नहीं, हाँ सॉरी एक ही सिटी नहीं, एक ही कंट्री नहीं, आप विद इन डिफरेंट कंट्रीज भी आप ट्रेड कर सकते हो। So this is E D I over the internet. So users, हमने यहाँ इस वाले वीडियो में edi के बारे में देखा पूरा। I hope you have got the concept of E D I कि edi है क्या। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.